नमस्कार साथियों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैलाश मानसरोवर यात्रा के बारे में। ये यात्रा कैसे की जाती है, कब की जाती है, इस यात्रा के क्या-क्या महत्व हैं और कौन-कौन लोग इस यात्रा को कर सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कंप्लीट डिटेल कैलाश मानसरोवर यात्रा के बारे में। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार कैलाश पर्वत को भगवान शिव और माता पार्वती का घर माना जाता है और कहा जाता है कि भगवान शिव यहीं पर निवास करते हैं। इसके अलावा हिंदुओं के साथ साथ ही ये स्थान जैन, बौद्ध और सिखों के लिए भी काफ़ी पवित्र स्थान माना जाता है और इसीलिए हर साल यहाँ पर हजारों यात्री इस तीर्थ यात्रा पर आते हैं। ये जो कैलाश पर्वत है और ये मानसरोवर झील है, ये फ़िलहाल चीन में है और पुराणों के अनुसार भगवान शिव का निवास स्थान होने के कारण ये स्थान भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। और यहाँ पर कैलाश पर्वत के पास में ही मानसरोवर झील भी है और इसीलिए इस यात्रा को कहा जाता है कैलाश मानसरोवर यात्रा, क्योंकि यहाँ पे कैलाश पर्वत है, इसके अलावा मानसरोवर झील है, तो इन दोनों को कहा जाता है कैलाश मानसरोवर यात्रा। इस यात्रा को केवल सरकार ही आयोजित कराती है और इस यात्रा को करने में कई धार्मिक स्थल रास्ते में पड़ते हैं और रास्ते में सुंदर पर्वत चोटियाँ आपको देखने को मिलती है और ऐसे ही शानदार अनुभव का आनंद लेते हुए आप इस यात्रा को कर सकते हैं। और शिव भक्तों के लिए तो ये स्थान किसी स्वर्ग से कम नहीं है, क्योंकि हर शिव भक्त की मन में ये कामना होती है कि वो अपने जीवन में एक बार कैलाश मानसरोवर यात्रा पर जाए। यहाँ पर चारों तरफ आपको बर्फ से ढके हुए पहाड़, सामने मानसरोवर झील, ये एक ऐसा सुंदर दृश्य होता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। बौद्ध लोग इस स्थान के बारे में मानते हैं कि उनके एक संत कवि ने यहाँ पर तपस्या की थी। इसके अलावा वो ये भी मानते हैं कि महात्मा बुद्ध भी यहाँ पर आए थे, इसीलिए बौद्ध लोगों के लिए ये स्थान काफ़ी पवित्र है। इसके अलावा जो जैन लोग होते हैं वो मानते हैं कि उनके एक गुरु ऋषभ देव यहाँ पर आए थे, इसीलिए जैन लोग भी इस स्थान को बहुत ही पवित्र मानते हैं। इसके अलावा सिखों के लिए भी ये स्थान काफ़ी पवित्र है, क्योंकि सिखों के पहले गुरु गुरु नानक जी वो भी एक बार यहाँ पर आए थे और तपस्या की थी, इसीलिए ये स्थान सिखों के लिए भी पवित्र माना जाता है। और इसीलिए ये स्थान हिंदू, बौद्ध, जैन और सिख इन चारों धर्मों के लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप जानते हैं कि इस यात्रा पर कब जाया जाए, तो ये यात्रा जून से लेकर सितंबर तक चलती है और इसी दौरान आप यहाँ पर यात्रा कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आवेदन फरवरी से लेकर अप्रैल तक स्टार्ट हो जाते हैं। इसी दौरान आपको ऑनलाइन आवेदन करना होता है और तभी आप इस यात्रा को कर सकते हैं। इस यात्रा में केवल 18 से लेकर 70 साल के व्यक्ति ही इस यात्रा में जा सकते हैं।
अब जानते हैं कि इस यात्रा पर कैसे जाया जाए। इस यात्रा में जाने से पहले आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि सबसे पहले पासपोर्ट। पासपोर्ट की आवश्यकता इसलिए पड़ती है क्योंकि ये कैलाश मानसरोवर पड़ता है चीन में और वहाँ जाने के लिए आपको पासपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी। इसके बाद आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा और ऑनलाइन ही आप इसकी फ़ीस भी जमा कर सकते हैं। इसके लिए आपको K M Y dot G O V dot in पर जाकर ये ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, आप वहाँ पे जाके भी डायरेक्ट यहाँ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इनके कुछ हेल्पलाइन नंबर भी दिए होते हैं जिससे आप कंप्लीट डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। इनका एक हेल्पलाइन नंबर है zero double one two four three double zero six double five. आप इस पर कॉल करके भी इनसे अन्य जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। तो जो ये यात्रा है कैलाश मानसरोवर यात्रा, ये दो रास्तों से होती है, एक उत्तराखंड के लिपुलेख से और दूसरा सिक्किम के नाथुला दर्रे से। और इन दोनों रास्तों का अलग अलग चार्जेस है। जो लिपुलेख दर्रे से जाने का चार्ज बैठता है वो एक लाख नब्बे हज़ार लगभग इसका चार्ज बैठ जाता है। इसमें आपका जाना आना खाना पीना रहना सब इंक्लूड होता है। इसके अलावा अगर आप नाथुला दर्रे से जाते हैं तो आपका ये लगभग ढाई लाख रुपए का खर्चा आ जाता है, जिसमें भी आपका खाना पीना रहना मेडिकल की सुविधा ये सब कुछ इसमें इंक्लूड रहता है। तो जब आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर देंगे तो ऑनलाइन आवेदन करने के बाद आपका सिलेक्शन अगर होता है तो आपको एसएमएस के द्वारा बता दिया जाता है। इसके बाद दिल्ली में आपका मेडिकल होता है। दिल्ली के Delhi heart and lung institute में आपका यहाँ पे मेडिकल होता है। और एक मेडिकल यहाँ पे होने के बाद जब आप फाइनली इस यात्रा के लिए जाते हैं तो आईटीबीपी के हॉस्पिटल में भी एक मेडिकल वहाँ पे भी होता है। ये यात्रा काफ़ी टफ है तो इसलिए मेडिकल चेकअप होना बहुत ही ज़रूरी होता है। और यहाँ पर हाई बीपी, शुगर, सांस की बीमारी, मिर्गी की बीमारी, जिनको ऐसी कुछ गंभीर बीमारियाँ हैं उनको इस यात्रा पर जाने की अनुमति नहीं दी जाती। तो इस यात्रा में जाने से पहले आपको दिल्ली में तीन से चार दिन रुकना होता है। यहाँ पर आपका सारा मेडिकल हो जाता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है और साथ में कुछ विशेष ट्रेनिंग दी जाती है ताकि आप वहाँ पहाड़ की ऊंचाई वाले इलाकों में आसानी से जा सकें। क्योंकि ये यात्रा 19,500 फुट की ऊंचाई पर काफ़ी कठिन यात्रा है तो तो इसीलिए इस खास ट्रेनिंग की आवश्यकता ज़रूरी है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये यात्रा दो मार्गों से होकर जाती है, लिपुलेख दर्रे से और नाथुला दर्रे से। लिपुलेख दर्रा पड़ता है उत्तराखंड में और नाथुला दर्रा सिक्किम, तो इन दोनों के रास्ते ही कैलाश पर्वत जाया जा सकता है। तो अब हम बताते हैं आपको कंप्लीट डिटेल कि लिपुलेख दर्रे से आप कैसे जा सकते हैं और नाथुला दर्रे से आप कैसे जा सकते हैं। तो जो जो ये लिपुलेख दर्रा है, इसकी जो यात्रा है ये काफ़ी कठिन मानी जाती है, जबकि जो ये नाथुला दर्रा है इसकी यात्रा फिर भी थोड़ा सा सरल है।
क्योंकि जो नाथुला दर्रे से होकर जाने वाला मार्ग है, इसमें पैदल यात्रा कम है, लेकिन जो ये लिपुलेख मार्ग वाला रास्ता है, इसमें पैदल यात्रा काफ़ी ज़्यादा करनी पड़ती है और पहाड़ के ऊंचाई नीचाई वाले स्थानों पर चढ़ना काफ़ी कठिन हो जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि कैसे लिपुलेख दर्रे से ये यात्रा होती है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले दिल्ली आना होता है, दिल्ली से फिर काठगोदाम, और काठगोदाम ये उत्तराखंड में ही पड़ता है। इसके बाद जाना होता है अल्मोड़ा, फिर बागेश्वर, डीडी हाट, धारचूला और उसके बाद जाना होता है गुंजी। और जो ये स्थान है गुंजी, यहाँ तक आप मोटर मार्ग से आ सकते हैं, लेकिन यहाँ से आपको आगे का रास्ता पैदल ही शुरू करना पड़ता है और आगे का लगभग 200 किलोमीटर का पैदल सफ़र यहाँ से करना होता है। अगर आप इस यात्रा को पैदल करने में सक्षम हैं तो आप इस यात्रा को पैदल कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर खच्चरों और डोलियों की मदद से भी इस यात्रा को कर सकते हैं। गुंजी से आपको जाना होता है काला पानी, इसके बाद लिपुलेख दर्रे से होते हुए तकलाकोट जाना होता है। तकलाकोट से mansarovar और इसके बाद kailash पर्वत जाना होता है। ये रास्ता काफ़ी लंबा और काफ़ी दुर्गम है और इस यात्रा को करने में 25 से 30 दिन का समय लग जाता है और ये यात्रा दुनिया की सबसे मुश्किल धार्मिक यात्राओं में से एक है। इस यात्रा में हर साल 18 बैच भेजे जाते हैं। 18 बैचों में लगभग 1000 तीर्थयात्री शामिल होते हैं। इसके बाद दूसरा रास्ता जाता है नाथुला मार्ग से। ये रास्ता थोड़ा सा आसान है, इसमें पैदल यात्रा काफ़ी कम है, इसमें लगभग 35 किलोमीटर की पैदल यात्रा होती है। इसके लिए आपको सबसे पहले आना होता है दिल्ली। दिल्ली से ये यात्रा शुरू होती है, फिर उसके बाद आपको जाना होता है बागडोरा। दिल्ली से बागडोरा तक आपको हवाई यात्रा करके यहाँ तक आना होता है। इसके बाद यहाँ से यमद्वार तक मोटर मार्ग से गाड़ी द्वारा आप जा सकते हैं। और जो ये यमद्वार नाम का स्थान है, ये kailash के पास में ही स्थित है। यहाँ से केवल 35 किलोमीटर की आप पैदल यात्रा करके यहाँ तक आसानी से पहुँच सकते हैं। इस यात्रा को करने में लगभग 22 से 23 दिन लग जाते हैं। तो अगर आप भी कैलाश मानसरोवर यात्रा करने का मन बना रहे हैं तो आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन फरवरी से लेकर अप्रैल तक जब भी इसकी डेट आती है, आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए, तभी आप इस यात्रा में जा पाएंगे। और सबसे पहले अपना पासपोर्ट रेडी रखिए, क्योंकि पासपोर्ट इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और जो इन यात्राओं के चार्जेस हैं दोनों रास्तों से, वो अलग-अलग हैं। और जो भी इनमें चार्जेस लिया जाता है, इनमें आपके सारे खर्चे इंक्लूड होते हैं, जैसे कि आपका वीज़ा, आपके रहने, आपके ठहरने, हर चीज़ की व्यवस्था इसी के अंतर्गत आती है। तो अगर आप इस यात्रा को करना चाहते हैं तो, तो आप ये अमाउंट का इंतजाम करके रख लीजिए। तो हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको कैसी लगी, आप हमें ज़रूर बताएं। आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि हम यहाँ पर टूर और ट्रैवलिंग के ऐसे ही वीडियो डालते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो जब भी हम अपना कोई नया वीडियो डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाएगा।
इसके अलावा हमने अपने चैनल पर और भी कई वीडियोस बनाए हुए हैं, जैसे कि हेमकुंड साहिब की यात्रा, अमरनाथ यात्रा, चारधाम यात्रा, नंदा देवी राजजात यात्रा, इन सब के वीडियो भी हमने अपने चैनल पर पहले ही बनाए हुए हैं। तो अगर आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर वो वीडियोस भी देख सकते हैं। इस इन सभी वीडियो में हमने कंप्लीट डिटेल दी है कि आप ये यात्रा कैसे कर सकते हैं, कब कर सकते हैं, कितना आपका खर्चा आएगा और कैस किस रास्ते से होकर ये यात्राएं होती हैं। तो इन सब के लिए आप हमारे चैनल पर जाके इन सबको देख लीजिए। इसके अलावा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इन सब के लिंक दे दूंगा, आप वहां पे से डायरेक्ट ही इन यात्राओं के बारे में भी जान सकते हैं, ताकि आप किसी भी यात्रा में जाएँ तो आपको कोई परेशानी ना हो। इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।